सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका HealthJagran में। मेरा नाम है शालिनी और अभी आप देख रहे हैं न्यूट्रिशन ज्ञान। दोस्तों, जौ vitamin B complex, calcium, iron, magnesium और विभिन्न एंटीऑक्सीडेंट में समृद्ध है। आप इस बहुमुखी अनाज के स्वास्थ्य लाभ का फायदा न केवल इसे अपने दैनिक आहार में शामिल करके उठा सकते हैं, अपितु स्वास्थ्यवर्धक जौ के पानी का सेवन करके भी अपनी सेहत में सुधार ला सकते हैं। तो आइए जानते हैं जौ के पानी के मुख्य फायदों के बारे में। नंबर एक, मूत्र पथ के संक्रमण का उपचार है। जौ का पानी मूत्र मार्ग में संक्रमण के लिए एक उत्तम प्राकृतिक उपाय है। यह गलत नहीं होगा अगर हम जौ के पानी को मूत्र पथ के संक्रमण का सर्वोत्तम उपचार कहें। नंबर दो, वजन घटाने में। इसमें उच्च मात्रा में निहित फाइबर और बीटा ग्लूकन्स आपके पेट को एक लंबे समय के लिए तृप्त रखता है ताकि आप अनावश्यक खाकर अपने वजन में बढ़ोतरी ना करें। नंबर तीन, कोलेस्ट्रॉल कम करने में। जौ में निहित फाइबर और बीटा ग्लूकन्स पेट और आंतों में भोजन द्वारा कोलेस्ट्रॉल के अवशोषण को रोकने में भी मददगार है। नंबर चार, हृदय के स्वास्थ्य के लिए। कोलेस्ट्रॉल कम करने के अलावा जौ का पानी धमनियों के सख्त होने से बचाव में भी मदद करता है। जौ का पानी विटामिन बी, नियासिन से प्रचुर होता है जो एथेरोस्क्लेरोसिस के विकास को रोकता है। नंबर पाँच, पाचन क्रिया। घुलनशील के साथ ही अघुलनशील फाइबर की मात्रा में समृद्ध और क्षारीय होने के कारण जौ का पानी आपके पेट के स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा है। नंबर छः, डायबिटीज़ को नियंत्रित करने में। कई अध्ययनों में पाया गया कि बीटा ग्लूकन्स रक्त शर्करा के नियंत्रण और इंसुलिन प्रतिरोध में सुधार करते हैं। यह मोटापे को भी कम करता है जो टाइप टू डायबिटीज़ का एक मुख्य कारक होता है। नंबर सात, साफ चमकदार त्वचा के लिए। चूँकि जौ का पानी शरीर से विषाक्त पदार्थों के निकास में मदद करता है, यह आपको स्पष्ट और चमकदार त्वचा को पाने में मदद करता है। नंबर आठ, कड़कती गर्मी को मात दे। शरीर को हाइड्रेट करने के अलावा यह अपने प्राकृतिक ठंडक और आरामदायक गुणों से आंतरिक शरीर की गर्मी का भी इलाज करता है। नंबर नौ, गर्भवती महिलाओं के लिए। यह एक लैक्टोजेनिक आहार है और स्तन के दूध की मात्रा में बढ़ोतरी लाने में सहायता करता है। आप स्तन के दूध की मात्रा में बढ़ोतरी लाने के लिए जौ पानी में सौंफ मिलाकर इसकी क्षमता को बढ़ा सकते हैं। गर्म जौ के पानी में एक चम्मच सौंफ मिलाएं, पाँच से दस मिनट के लिए रहने दें और उसके बाद पी लें।
नंबर दस, रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाता है। जौ का पानी vitamin B, calcium, iron, magnesium, copper, zinc और सेलेनियम जैसे अनेक पोषक तत्वों का घर है और यह सभी पोषक तत्व प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने में सक्षम है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल HealthJagran को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। धन्यवाद।